Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. आज हम बात करने वाले हैं Cast Iron के बारे में। विनोद के Cast Iron ये आपके सामने जो दो कढ़ाइयाँ रखी हुई हैं, इसके बारे में पहले थोड़ी सी डिटेल बता देता हूँ। फिर देखिए, अनबॉक्सिंग रिव्यूज़ तो हर कोई करता है और साथ ही साथ हम भी कर चुके हैं, बट आज हम जो बात करने वाले हैं वो है इसके क्वेश्चंस के बारे में। दस ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हर किसी को डाउट होगा, ऑल ओवर इंडिया नहीं ऑल ओवर वर्ल्ड में। तो आज Lucknow Locals की इस वीडियो में आपको लगभग सारे डाउट्स Cast Iron के बारे में क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए इस बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं Cast Iron क्या होता है। Cast Iron एक तरीके से आयरन होता है जिसको मेल्ट करके फिर इसको एक पूरे पूरे सिंगल यूटेंसिल में ढाल दिया जाता है। ढालने का मतलब होता है मोल्ड कर दिया जाता है, जिसमें कहीं भी आपको एक्स्ट्रा रिपेट्स नहीं मिलेंगे, कहीं भी आपको जॉइंट्स नहीं मिलेंगे। और साथ ही साथ जितनी अच्छी कंपनी का लीजिए उतना बेहतर इसकी परफॉर्मेंस होती है, क्योंकि ये बहुत सारी क्वालिटीज़ में आते हैं। ये लोकल भी मैन्युफैक्चरर्स होते हैं, कंपनी ब्रांडेड भी मैन्युफैक्चर करती है। तो जो भी आपको Cast Iron में बेहतर लगता है वो हम और आप अपने घरों में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जो आपके सामने है वो है विनोद का Cast Iron, जिसमें दो साइजेस की कढ़ाई आपके सामने रखी हुई है। ये है पहला एक साइज़ है आपका 3.3 लीटर का, दूसरा साइज़ है 2.4 लीटर का। तो दोनों ही साइजेस बहुत ज़्यादा बेहतरीन हैं और हमारे इंडियन किचन्स के लिए, डोमेस्टिक किचन्स के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है। तो सबसे पहले उठाते हैं फर्स्ट क्वेश्चन, वो है क्या Cast Iron टूट जाता है, ब्रेक हो जाता है गिरने के बाद? मैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको बात बताने वाला हूँ कि कोई भी यूटेंसिल्स हमारे और आपके किचन में होगा, थोड़ा सा वेटेड होगा, अगर वो गिरता है तो वो टूट सकता है और नहीं भी टूट सकता है। उसका रीज़न बता देता हूँ। अगर मैं विनोद की बात करता हूँ तो विनोद वाला जो ये कढ़ाई है, अगर ये इनकेस भी अगर आपसे गिर जाती है तो गिरने के बाद मैं आपको बता सकता हूँ कि अगर बॉडी के बेसिस पे गिरती है तो ये समझिए कि तब ये डैमेज होने की संभावना बहुत कम है। बट हाँ, बात कर लेते हैं इसके हैंडल्स की। अगर आपका तवा गिर रहा है, आपका ग्रिल पैन गिर रहा है, कोई भी ऐसी चीज़ इसके हैंडल लॉन्ग हैंडल्स होते हैं तो वो टूट सकते हैं, हैंडल्स टूट सकते हैं। बट ये है कि बेस जनरली बहुत जल्दी नहीं टूटता है। साथ ही साथ हम बात कर लेते हैं कि अगर कोई भी यूटेंसिल्स होगा, अगर वो गिरेगा तो वो टूटे ना टूटे, बट ये है कि या तो आपके फ्लोर टाइल्स भी तोड़ सकते हैं। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। वैसे Cast Iron थोड़ा सा हैवी होता है, जिसकी वजह से लोग भी उसको बहुत ईजिली और बहुत अच्छे से हैंडल करते हैं। तो इसका जो अगर आंसर की बात करें तो हाँ भी है और ना भी है, बट ये है कि कोशिश करिए कि ये सब चीज़ें आपके हाथों से ना गिरे। दूसरा क्वेश्चन उठाते हैं कि इसकी सीजनिंग कैसे करते हैं। सीजनिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है Cast Iron में, जिसको मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर अच्छे ब्रांड का आप लेते हैं तो वो आपको डबल कोट में प्री सीजन करके देते हैं। जैसे अगर हम विनोद की बात करते हैं तो पहले मैं इसका लुक आपको दिखा देता हूँ कि बहुत ही बेहतरीन लुक के साथ आता है। इसमें रफ सर्फेस होता है ऊपर की तरफ, प्लस स्मूथनेस और रफ सर्फेस एक यूनिफॉर्म फिनिशिंग के साथ रफ सर्फेस होता है। साथ ही साथ एक बात और कर लेते हैं, ये आपको पहले से ही प्री सीजन करके देते हैं। अगर प्री सीजनिंग की बात करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर आपको क्या मिलेगा कि ऊपर से वो ऑयल की प्री सीजनिंग कर देते हैं, प्लस उसको अच्छी तरीके से बेक कर देते हैं, जिसकी वजह से इसमें रस्टिंग ना हो। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ कि सीजनिंग जो होती है, अगर अच्छी क्वालिटी का अगर आप Cast Iron लेते हैं तो आपको सीजनिंग में स्टार्टिंग में प्रॉब्लम नहीं आती है। बट सीजनिंग में उसमें करानी पड़ती है जो कि आपके लोकल मैन्युफैक्चरर्स Cast iron होते हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर अच्छी क्वालिटी का Cast iron ले रहे हैं तो उसमें आप सीजनिंग में ज़्यादा इश्यूज़ नहीं आएंगे, बट ये है कि हर एक यूज़ में आपको थोड़ा बहुत ऑयल का यूज़ करना पड़ता है। और सीजनिंग का मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा टर्म ना लीजिएगा कि सीजनिंग बहुत ऐसी चीज़ होती है कि जिसको हम नहीं कर सकते, नहीं, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। सीजनिंग का मतलब होता है कि इसकी सरफेस में आप एक ऑयल की कोटिंग करके इसको अच्छे से पहले प्री हीट कर लें। बेसिक सी बात बता देता हूँ, बस यही चीज़ है कि इसको हम सीजनिंग कह देते हैं। अब दूसरा तीसरा क्वेश्चन जो होता है वो होता है कि फ्रिक्वेंसी क्या होनी चाहिए सीजनिंग की, हर बार सीजनिंग करनी ज़रूरी होती है। देखिए, Cast iron एक ऐसा यूटेंसिल है, कोई और यूटेंसिल होगा, जैसे Cast iron के अलावा कोई और यूटेंसिल्स होगा तो उसमें ये चीज़ ध्यान रखनी पड़ती है कि उन यूटेंसिल्स में जैसे जैसे आप यूज़ करेंगे वो यूटेंसिल्स पुराने होने लगते हैं, अपनी चमक खोने लगते हैं। बट Cast iron एक ऐसा यूटेंसिल्स है, जितनी बार आप यूज़ करेंगे उतनी बार ये उतनी बेहतर कुकिंग देगा और उतना अच्छा एक्सपीरियंस देगा, क्योंकि जितनी बार आप इसको यूज़ करेंगे उतनी बार इसमें सीजनिंग होती जाएगी। और सीजनिंग की फ्रिक्वेंसी नहीं होती है, हमारे यूज़ करने का तरीका होता है। जैसे हमारे इंडियन डोमेस्टिक किचन्स में क्या होता है कि थोड़ा बहुत ऑयल तो हर एक कुकिंग में यूज़ होता है, तो कोशिश करिए कि जब भी Cast iron अगर आप गैस स्टोव, कुकटॉप में किसी में भी यूज़ करते हैं तो उसमें पहले की तरफ एक ऑयल की अच्छे से कोटिंग कर दीजिए, उसको प्री हीट कर लीजिए, तब अपना कोई भी रेसिपी इसमें बनाइए, ख़राब नहीं होगी। साथ ही साथ आपकी वुमेंस की हेल्थ के लिए सबसे बेहतर यूटेंसिल है, तो हमें और आपको अपने घर में एक Cast iron ज़रूर रखना चाहिए। बात कर लेते हैं चौथे क्वेश्चन की कि क्या cast iron dish washer safe होता है कि नहीं होता है। देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। काफ़ी लोग Cast iron को क्या करते हैं, डिश वॉशर में रख देते हैं। देखिए, रखना ना रखना बराबर की चीज़ है। Cast iron को आप डिश वॉशर में रख सकते हैं, इसको क्लीन कर सकते हैं, बट कब? जब ये बहुत ही पुराना हो और आपके जैसे कि आपके ग्रैंड मदर या मदर के टाइम का हो, तब आप इसको Cast iron को आप डिश वॉशर में रख सकते हैं, अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। मगर ये अगर सीजन्ड Cast iron है, आप इसको रेगुलर यूज़ कर रहे हैं तो इसको डिश वॉशर में ना रखिएगा, क्योंकि इसकी जितनी भी सीजनिंग होती है वो चल चली जाती है और जाने के बाद इसमें रस्टिंग हो सकती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आप अपने Cast iron को डिश वॉशर में यूज़ कर रहे हैं तो इस चीज़ का ध्यान रखना होगा कि इसकी जितनी भी सीजनिंग है वो चली जाएगी और ये रस्टिंग हो सकती है इसमें। तो इसमें आपको फिर से वो पूरा प्रोसेस दो तीन चार बार आपको इसमें सीजनिंग करनी पड़ेगी। तो मेरी रिकमेंडेशन ये है कि ये जो Cast iron होते हैं तो Cast iron को आपको डिश वॉशर में नहीं यूज़ करना चाहिए, क्योंकि बहुत मेहनत से अच्छी सीजनिंग लेयर बनती है और साथ ही साथ इसको वॉश करना बहुत ईजी है। एक माइल्ड डिटर्जेंट को रखिए और जल्दी जल्दी इसमें क्लीन कर दीजिए और फिर इसको स्टैक करके रख दीजिए। बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि एक ऑयल की कोटिंग ज़रूरी होती है हर समय Cast iron में। अब हम बात कर लेते हैं अपने पांचवें क्वेश्चन की, जो होता है क्या इसको हम ओवन में यूज़ कर सकते हैं। देखिए, दो डिफरेंसेस है, काफ़ी लोग इस चीज़ को मिसअंडरस्टूड कर लेते हैं। ओवन अलग चीज़ होती है और माइक्रोवेव अलग चीज़ होती है। आप Cast iron को ओवन में यूज़ कर सकते हैं। ओवन में काफ़ी जगह ये एज ए पिज़्ज़ा पैन भी यूज़ होता है, बेकिंग के लिए भी यूज़ होता है। तो Cast iron को बेझिझक आप ओवन में यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही बेहतरीन एक्सपीरियंस मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं अपने छठे क्वेश्चन की, वो होता है क्या सारे टाइप के Cast iron जो होते हैं इंडक्शन कंपैटिबल होते हैं? देखिए मैं आपको बता देता हूँ, इंडक्शन में भी वेरी करता है कि किस कंपनी किस ब्रांड का इंडक्शन है। अगर हम बात कर लेते हैं प्रेस्टीज के इंडक्शन की, तो वो क्या होता है कि छोटे छोटे से छोटे मैग्नेटिक बर्तन को भी वो रीड कर लेता है, तो वो यूज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ बात कर लेते हैं, अगर आपका Cast iron इस टाइप के शेप में है तो आपको इंडक्शन में बहुत ही बेहतरीन कुकिंग एक्सपीरियंस मिलेगा, क्योंकि ये फ्लैट बेस हो जाता है जो कि हर तरीके के कुकटॉप्स पे और हर तरीके के इंडक्शंस में चलेगा। बट अगर इसका बेस छोटा है तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। तो अगर आप फ्रिक्वेंटली इंडक्शन यूज़ करते हैं तो उसके लिए ध्यान रखिएगा, Cast iron लें तो इस टाइप का Cast iron लें जो कि नीचे से फ्लैट बेस होता है, जिसकी वजह से आपको एक बहुत ही बेहतरीन एक्सपीरियंस मिलेगा। अब हम बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि होने वाला है सेवेंथ क्वेश्चन। वो है आपका, हाँ सेवेंथ क्वेश्चन है आपका कि क्या इसको हम डीप फ्राइंग में यूज़ कर सकते हैं। डीप फ्राइंग एक बहुत ही अच्छा और ये समझिए एक नॉर्मल प्रोसेस होता है जिसको आप हर बर्तन के साथ यूज़ कर सकते हैं। तो हाँ जी, अगर आपका Cast iron थोड़ा सा गहरा है तो आप इसको डीप फ्राइंग में ईजिली यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं अपने आठवें क्वेश्चन की कि काफ़ी लोग की प्रॉब्लम होती है, वो Cast iron ले लेते हैं और उसमें रस्टिंग की प्रॉब्लम आती है। उसमें वही प्रॉब्लम आती है, ये रस्टिंग की प्रॉब्लम तब हो सकती है जब आप इसको बहुत ही हार्श डिटर्जेंट से यूज़ कर रहे हैं, साथ ही साथ इसको ओवन में यूज़ कर रहे हैं या इसमें एक प्रॉपर सीजनिंग नहीं दे रहे हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि अगर Cast iron में रस्टिंग हो रही है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है कि आपका आयरन ख़राब हो रहा है, रस्ट हो रहा है, नुकसान करेगा। नहीं, जिस भी Cast iron में रस्टिंग नहीं हो रही इसका मतलब वो Cast iron नहीं है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, Cast iron बहुत ज़्यादा ससेप्टेबल होता है रस्टिंग के, तो इसमें रस्टिंग होगी ज़रूर, बट अगर आप इसको अच्छे से सीजन करके रखते हैं तो वहीं आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। और एक लौता एक ऐसा यूटेंसिल है जो कि आपको रेगुलर लाइफ टाइम आपकी हेल्थ को मेंटेन करके रखेगा। तो हाँ जी, Cast iron में रस्टिंग होती है, तो किसी लोहे में अगर रस्टिंग हो रही है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, वो आयरन बेहतर है, बस उसको एक अच्छे से ऑयल से सीजनिंग करके रखिए, आपकी रस्टिंग नहीं होगी। अब हम बात कर लेते हैं अपने नाइन्थ क्वेश्चन की, जो कि है क्या इसमें हम एसिडिक फूड यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ तक ये वीडियो देख लिया तो ये क्वेश्चन का आंसर आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ जी, इसमें हम एसिडिक फूड भी यूज़ कर सकते हैं, बट कब यूज़ कर सकते हैं? काफ़ी लोगों ने इसमें क्वेश्चंस में दिया है कि आप एसिडिक फूड नहीं यूज़ कर सकते हैं, आप यूज़ कर सकते हैं। मैं आपको एक प्रॉपर तरीका बताता हूँ कि आप इसमें एसिडिक फूड यूज़ कैसे कर सकते हैं। देखिए, अगर आपका Cast iron अच्छी तरीके से सीजन है और आयरन की के ऊपर एक अच्छी तरीके से प्री सीजन लगी, लगी हुई है, तो आप इसमें टोमेटो से रिलेटेड, एसिडिक फूड से रिलेटेड आप इसमें कुकिंग कर सकते हैं। बट इस चीज़ का ध्यान रखिए, अगर आपकी सीजनिंग अच्छे से नहीं है, आपका आयरन थोड़ा सा रस्टिंग वाला आ, केस है, तो उसमें आप एसिडिक फूड नहीं यूज़ कर सकते हैं क्योंकि वो फिर रिएक्ट होगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर अच्छी और ब्रांडेड कंपनी का अगर आपके पास Cast iron है और यहाँ तो आपके पास एक लोकल Cast iron भी है, बट आपको सीजनिंग करनी आती है अच्छे से, तो उसमें आप हर तरीके के कुकिंग कर सकते हैं। जनरली एसिडिक और टमाटो की अगर यूज़ करना है तो जनरली अवॉइड करें, बट नहीं, अगर आपको अच्छा एक्सपीरियंस है, अगर आपको कुकिंग एक्सपीरियंस बहुत बेहतर है और आप अच्छे कुक हैं तो आप इसमें भी यूज़ कर सकते हैं और आयरन के पूरे कंटेंट अपनी बॉडी में ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन की, जो कि होता है क्या इसका हैंडल स्टे कूल होता है? हाँ जी, इसका हैंडल स्टे कूल नहीं होता है। इसका हैंडल अगर आप छू लेंगे तो ये समझिए कि थोड़ा सा आपको हीट का वो हो सकता है। तो इसके लिए दे देती है कंपनी आपको एक सेफ्टी स्लीव, जिसकी वजह से डायरेक्ट इम्पैक्ट से बच जाता है। ये दो तरीके की सेफ्टी स्लीव देते हैं, एक राइट और एक लेफ्ट के लिए। तो ये जो सेफ्टी स्लीव हो जाती है आपकी, ये ज़रूरी हो जाती है आपकी सेफ्टी के लिए। जब भी आप कुकिंग कर रहे हैं तो इसको लगा के रखिए, जिसकी वजह से एक डायरेक्ट इम्पैक्ट से बचा रहेगा, साथ ही साथ आपकी सेफ्टी भी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी Cast iron लीजिए, उसमें हैंडल थोड़े से हीटअप हो जाते हैं। अगर आपको अपने क्वेश्चंस के आंसर मिल गए हों और आपको लगता है कि बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और इंपॉर्टेंट वीडियो थी ये, तो हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, साथ ही साथ हमें सपोर्ट करते रहिएगा। Thank you so much, keep supporting us.